और उत्तर प्रदेश के बाद इस वक्ती बड़ी खबर तमिल नाडू और AIA DMK में चल रहे सियासी संकट पर शर्षी कला नटराजन का बड़ा बयान आया शर्षी कला ने कहा कि पार्टी में किसी तरह का संकट नहीं है, सब भी विदायत पूरी तरह से एजूट है शर्षी कला ने दावा किया कि वो ही तमिल नाडू की मुख्यमंत्री बनेंगी, शर्षी कला ने पूरे संकट के पीछे DMK को जिन्मेदार बताया है उधर तमिल नाडू में सत्ता हासल करने की शर्षी कला की खुआईश को बड़ा जटका भी लगा है पहले शर्षी कला को कारीकारी CM पनिर सिल्वम ने बगावती देवर दिखा कर जखका दिया और अब शुनाव आयोग से भी शर्षी कला को राहत नहीं दी है शुनाव आयोग ने कहा कि AIA DMK के समृधान में आस्थाई महासचिव का कोई प्रावधान नहीं है शर्षी कला को आस्थाई महासचे बनाने पर सवाल खड़े कर दिये दूसरी और पनिर सिल्वम ने भी एका बगावत करने के बाद शर्षी कला पर कई कमधीर आरूफ लगाए पनिर सिल्वम ने जैल्यलिता की मौत की जांच के लिए आयोग बनाने का ऐलान किया और कहा कि उनिर जेललिता ने दो बार वक्षमंसी बनाया और अगर पार्टी कारी करता चाहेंगे तो वो इस कीपा वापस लेकर विधान सभा में फिर से बहुमत साबिच करेंगे इस बिच शर्षी कला इस वक्त एई आई एडीमके के वो ख्याले में विधाईकों के साथ बैठा कर रही हैं जहां बई संख्या में विधाया को पहुंचे हैं शर्षी कला इस बैठाक से पहले पनेर सेलवम ने भी अपने समर्थकों के साथ मीटिंग की जिसके बाद उन्होंने मीडिया से भी बात की आपको बताते हैं कि पनेर सेलवम ने क्या बड़ी बातें कही पनेर सेलवम ने पार्टी से धोका किया हूँ किरसे कर माल के वापस लोटने के बाद मैं उनसे मिलूंगा मैं विल्हायन से मैं अपना बहुमत रूंगा तब सामने रखूंगा केंद्र सरकार को सपोर्ट कर रही है जो भी तमिल जनता का साथ देगा हम उसे स्विकार करेंगा अगर दिपा स vers पर्फन दीती हैं तो मैं उसे स्विकार करूंगा तनलाडू के सियासे संकर्पें केंडर सरकार का खोई रोल नहीं केंडरे मंती देंका यानाईजू नहीं कहा कि ए आई ए डीमके का अंदूरूनी मामला है दूसरी ओर डीमके ने गवर्नर से पूरे मामले में दखल द needle देनी की मांगी है जो इंटरनली आई डीमके में हो रहे हैं इसके बारे में मुझे कुछ कहना नहीं और उसमें ना सेंटर का ना बाज़ापा का कोई भूम्का नहीं है दूसरा जो राजपाल के बारे में लोग जो आरोप कर रहे हो गलत है राजपाल जी सम्विधान के अनुसार और जो अभी परंपरा के अनुसार और वहां का लीगल एक्सपर्स का उपीन लेके वो सही समय पे सही निननाई करेंगी जारी सियासी उठापटक पर जानकार मांते हैं कि AIA DMK दो फार हो चुकी है एक गुट पनेर सिल्वम के साथ जाकि दूसरा गुट शासी कला को अपना समत्थन दे रहा है बीजेपी नेता सुपर्मनेम स्वामी ने कहा पनेर सिल्वम को स्टीफा देने से पहले सच सब के सामने लाना चाहिए था तमिलाडू के राजनेतिक उठा पठक पर बात करने के लिए हमारे साथ बीजेपी के वरिश नेता डॉक्टर सुपर्मनेम स्वामी मौजूद है डॉक्टर स्वामी पनीर सिल्वम आज जो हमेसे बड़ा आग्याकारी थे वाड़े चुप साफ रहते ताचानक बोलने लगे तो क्या है बोलने से क्या हरजा है बोलने से क्या फरक परता है वो कह रहे हैं कि मुझे दवाब दिया गया साथिकला का इसलिए मनिस्टर जिसके पास कोई जाना है मेले है ना कुछ है तो डर्बोग है वो यह कह रहा है कि 75 दिन में रोज जाता था हॉस्पिटल कभी मिलने नहीं दिया गया ससी कला के वर्माना चाहिए उसको क्यों उसने बरदाश्ट किया अतना दिन अब आगे क्या होगा साथ आपके हिसाब से अब आगे क्या होना चाहिए मैं कहा रहा हूँ ना यह तो बिल्कुल साफ है कॉंस्टिशनल पोजिशन उसको युनाइनिमिस रेजलुशन से पास वा जिसमें यानी पनी सल्वम नहीं भी वोट दिया तो बुलाओ उसको यह गवर्नर नालाइक निकला मेरी ओपीनियन में टमिल्नाडू की राजनीती को सबसे ज़्यादा करीब से आप जानते हैं आपको लगता है कि 1987 में जिस तरह हुआ कहीं डियम के दोफार हो सकती है कैसे हो कि कौन करेगा अभी तक कुछ तो दिखता नहीं है दिखेगा तो मैं अभूस से पूछ लो पनी सिल्वम साब को मौन वरत जो जैलता को समाजी के सामने जाकर के बैटे थे अन्षान किया था एक गंटे करीब उसी से पता लगता है एडियम के का अंदर कुट पड़ गई है एडियम के दो तुकड़ा होने वाले हैं एडियम के का अंदर यमलिस 134 यमलिस है उसमें 55 पच्वं यमलिस से पनी सिल्वम को साथ है बागी लोग सन्षिकला को साथ है एडियम के दो गूट हो गया है एक पनी सिल्वम गूप एक सन्षिकला गूप मुझे लगता है गवंटर साब ने चेनने नहीं नहीं जा लेकिन वेटन वाच अप्रोच रूप में गवर्नर सापको भी रुखवाया है और चैने से इंडिया टीवी समधाता टी रागवन इस वक्त हमारे साथ जुने हैं रागवन पूरी रागवन पूरी रागवनीतिक उठापटा के बीच जो चुनाव आयोग में कहा कि AIA-DNK मे कोई आस्थाई महासाचित का पद नहीं है इस बात का क्या मतलब है जीजे से कुछ दिर पहले AIA-DNK की विधायक दल की बैसक खतम हुई है जहां AIA-DNK के दफ्तर के बार हम ख़़े हैं यहां से यह संकेश साथ है जिस वक्त शाषिकला पार्टी ऑफिस के अंदर गई थी तब उनके चेहरे पर तनाव था लेकिन जब वो बाहर निकली उनके चेहरे पर उस साथ था इससे यह अंदादा लगाए जा सकता ही कम से कम उनको इस बात का भरोसा हो गया है कि 135 में से 131 विधायक अभी शाषिकला के साथ खड़े वे दिख रहे हैं तो इसका मतलब यह हो गया साथ-साथ कि संख्या बल के आधार पर शाषिकला का पलड़ा भारी है लेकि पनी तिल्वम ने आज सुबह यह बादशीत उन से कही कि जब कहा गया कि आपके पास दो विधायक सुबह से पहुचे हैं तो उनका यह कहना था कि अगर एसेंबली में मेजरीटी प्रूव करने की बात आती है तो यह थाबित कर देंगे कि विधायक का जो जम है जो संख्या बल है वो उनके पास है इससे यह साफ जाइर होता कि यह बात वो बार बार इसलिए दोर आ रहे हैं कि जनरल काउंसिल जो है उसमें पार्टी के काडर्ग भी आते हैं और वहां पर हो सकता है कि पनीर सेल्वम को ज्यादा लोगों का समर्थन मिल जाए रागवन क्या इस बात की कोई संभावना आपको दिख रही है कि वहां पर पार्टी दो फाड हो जाए क्योंकि पनीर सेल्वम के समर्थन में तो विधायक नजर आ नहीं रहे हैं भले ही वो बहुमत साबित करने की बात कर रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस तमा आपकी के लिए